IndiaSportsNews पे आप सबका स्वागत है। बड़ा बड़ी खबर आ रही है, भारतीय टीम की सिलेक्शन हो चुका है श्रीलंका दौरे के लिए। ओडीआई और टी ट्वेंटी स्क्वाड दोनों आ चुका है, तो वो आपके स्क्रीन पर मैं ला रहा हूँ। तो देखिए, ये है स्क्वाड इस वक्त ओडीआई और टी ट्वेंटी का। पहले आप देख लें, टी ट्वेंटी स्क्वाड पर नजर डालते हैं। बड़ी खबर यह है कि सूर्य कुमार यादव भारत के नए टी ट्वेंटी कप्तान होंगे और जो शुभमन गिल है उन्हें टी ट्वेंटी में vice-captain नियुक्त किया गया है। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। यशस्वी जायसवाल, रिंकू सिंह, रियान पराग, ऋषभ पंत, संजू सैमसन, हार्दिक पंड्या, शिवम दुबे, अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह, खलील अहमद और मोहम्मद सिराज। इसमें एक बड़ी बात जो है कि हार्दिक पांड्या जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भारत के उप कप्तान थे, वो किसी भी रोल में नजर नहीं आएंगे, सीधे खिलाड़ी के तौर पर नजर आएंगे। दूसरी बड़ी बात, अभिषेक शर्मा जिन्होंने हाल के जिम्बाब्वे दौरे में जबरदस्त बल्लेबाजी की, गेंदबाजी भी अच्छी की, फील्डिंग भी अच्छी की, वो टीम से बाहर हो चुके हैं। तो ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट है कि अभिषेक शर्मा को थैंक यू कर दिया इस दौरे के लिए। टी ट्वेंटी स्क्वाड में उनका चयन बनता था। मेरे हिसाब से शुभमन गिल के जगह पे अभिषेक शर्मा को वहां पे होना था, पर चयनकर्ताओं और टीम मैनेजमेंट ने अपनी अलग ही सोच यहाँ पर दिखाई है। और युजवेंद्र चहल जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में थे, उनको फिर एक बार इग्नोर कर दिया गया है और रवि बिश्नोई फिर एक बार उनका सिलेक्शन हो चुका है। ओडीआई स्क्वाड पर आ जाते हैं। ओडीआई स्क्वाड में बड़ी बात यह है कि Rohit शर्मा और Virat कोहली दोनों नजर आएंगे इस सीरीज में और ये ओडीआई वर्ल्ड कप के बाद ये पहली बार ये दोनों नजर आएंगे ओडीआई क्रिकेट में। उसके बाद एक तीन मैच की सीरीज हुई थी साउथ अफ्रीका में, जहां पे वो दोनों खेले नहीं थे, पर वहां पे कप्तानी केएल राहुल ने की थी। केएल राहुल है इस ओडीआई स्क्वाड में और टी ट्वेंटी स्क्वाड में केएल राहुल नहीं है। तो बड़ी बात यह है कि यहाँ पर Rohit शर्मा और Virat कोहली के आते ही शुभमन गिल को फिर एक बार यहाँ पर उप कप्तान नियुक्त किया गया। तो लीडरशिप रोल में दोनों जगह पर है शुभमन गिल। और श्रेयस अय्यर वनडे टीम में है। जैसे ओडीआई वर्ल्ड कप में हमने देखा था जिस तरह से उन्होंने बल्लेबाजी की थी, वो वो भी यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर भी जसप्रीत बुमराह नहीं है, दोनों स्क्वाड में नहीं है, वो आराम फरमा रहे हैं। रविंद्र जडेजा दोनों फॉर्मेट में नजर नहीं आएंगे। सूर्य कुमार यादव भी वनडे क्रिकेट में नजर नहीं आएंगे। हार्दिक पांड्या भी वनडे क्रिकेट में नजर नहीं आएंगे। ओवरऑल अगर आप देखें तो ये जो सिलेक्शन हुई है इसमें गौतम गंभीर का सिक्का चल गया है और उनको जो चाहिए था वो उनको प्राप्त हो गया है और जो बड़े खिलाड़ी है वो नजर आएंगे। रविंद्र जडेजा नजर नहीं आएंगे दौरे पर, सूर्य कुमार यादव वनडे क्रिकेट में, हार्दिक पांड्या वनडे क्रिकेट में नजर नहीं आएंगे। और जहां तक बात है बाकी चीज़ों की जसप्रीत बुमराह आराम फरमा रहे हैं, जो बनता भी है उनका। पर अभिषेक शर्मा का टी ट्वेंटी स्क्वाड में नहीं होना मेरे लिए बहुत बड़ा, बहुत बड़ी बात है। यशस्वी जायसवाल को अब भी वनडे स्क्वाड में जगह पाने के लिए इंतजार करना पड़ेगा। रियान पराग जो है दोनों स्क्वाड में वनडे और टी ट्वेंटी दोनों में नजर आएंगे। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है यहाँ पर रियान पराग के लिए भी। तो ओवरऑल इंटरेस्टिंग स्क्वाड है और आगे आगे दिनों में और भी बातें होंगे इस पे। चैनल को इसी तरह लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की बेल दबाते रहिए। Good bye for now.